दोस्तों कोई भी Pivot Table में जब हम Lable Filter इस तरह से लगाते हैं और ओके बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखेंगे तो Lable Filter लग गया। अब हम यहाँ पे दूसरा Value Filter अप्लाई करना चाहते हैं जिसकी वैल्यू 10 से कम हो, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 10, ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों Value Filter तो लग गया, लेकिन यहाँ पे हम देखेंगे तो Lable Filter निकल गया। लेकिन हमें यहाँ पे इस तरह से दोनों फिल्टर मतलब कि Multiple Filter हमें Pivot Table पे अप्लाई करने हैं। यहाँ पे दोनों फिल्टर पे टिक मार्क है, मतलब कि ये Pivot Table पे दोनों फिल्टर हमने अप्लाई किए हुए हैं। तो इस तरह से Multiple Filter आपको अप्लाई करने हो तो कैसे करना है वो आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। और साथ में आखिर में हम ये भी देखेंगे कि हर एक कॉलम के ऊपर आपको इस तरह का फिल्टर का बटन चाहिए जिससे हम कोई भी कॉलम के आधार पर डेटा फिल्टर कर सके। तो वो कैसे करना है वो भी आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं, तो आखिर तक हमारे साथ बने रहेगा। आइए दोस्तों, आप है Mr Coding के साथ साथ मिलकर कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमने हमारी एक्सेल फाइल ओपन कर ली है और पहले से ही डेटा सेट लिखा हुआ है। ये डेटा सेट की मदद से हम Pivot Table तैयार कर लेंगे। इसको हम सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल ए, इंसर्ट में जाएंगे, Pivot Table पे क्लिक करेंगे। यहीं पर ही हमें Pivot Table तैयार करना है, इसलिए दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ओके बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे Pivot Table आ गया। अब हम यहाँ पे आइटम्स का जो फील्ड है वो रोज में रखेंगे, क्वार्टर का जो फील्ड है वो हम कॉलम में रखेंगे और क्वांटिटी का फील्ड है वो हम वैल्यूज में रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हर एक प्रोडक्ट की हर एक क्वार्टर में कितनी क्वांटिटी सेल्स हुई वो यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। अब दोस्तों जहां जहां पर यहाँ पे ब्लैंक है वो सभी में हमें ब्लैंक डिस्प्ले नहीं करना है, जीरो डिस्प्ले होना चाहिए। तो आपको क्या करना है, Pivot Table पे राइट क्लिक करना है, Pivot Table ऑप्शंस में जाना है और यहाँ पे ऑप्शन है फोर एम्प्टी सेल्स हो, इसके सामने आपको यहाँ पे जीरो लिख लेना है। दोस्तों यहाँ पे Pivot Table ऑप्शंस के अलग अलग कई सारे टैब है और सभी टैब में अलग अलग कई सारे ऑप्शन भी है। दोस्तों ये सभी ऑप्शन हमने वीडियो पार्ट नंबर 52 से अलग अलग वीडियो में बहुत ही डिटेल में सीखे हैं। तो अगर आप Pivot Table डिटेल में सभी ऑप्शन के साथ सीखना चाहते हो तो वीडियो पार्ट नंबर 52 से सभी वीडियो स्टेप बाय स्टेप देख लीजिएगा। यहाँ पे दोस्तों हम ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए जहां जहां पर ब्लैंक था वहां पे अब जीरो आ रहा है। दोस्तों यहाँ से आगे बढ़ने से पहले बहुत ही जरूरी बात, दोस्तों हमारा एक्सेल का जो ये ट्यूटोरियल है वो हम बहुत ही डिटेल में हर एक ऑप्शन को एग्जाम्पल के साथ सिखाने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे हम सबको एक बेहतरीन ट्यूटोरियल मिल सके। तो ये कोशिश हम जारी रखें और इसमें और भी ज्यादा मेहनत कर सके, इसलिए हमें आपके मोटिवेशन की जरूरत है। और आप हमारे ये वीडियो को लाइक करके और कमेंट करके हमें मोटिवेट कर सकते हो। और साथ में अगर आप हमारी चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और दोस्तों ये जो ट्यूटोरियल है वो फ्री में है, बहुत ही डिटेल में है, तो आपके सभी दोस्तों के साथ जरूर से शेयर कीजिएगा ताकि जिसको भी इसकी जरूरियात है वो फ्री में एक्सेल सीख सके। तो फिर से दोस्तों हम हमारे एक्सेल शीट में चले आते हैं। यहाँ पे दोस्तों हमने Pivot Table तैयार कर लिया। अब दोस्तों हमने वीडियो पार्ट नंबर 71 में यहाँ पे क्लिक करके ये Lable Filter के सभी ऑप्शन सीखे थे और वीडियो पार्ट नंबर 72 में Value Filter के ये सभी ऑप्शन सीखे थे। तो अगर आपको ये Lable Filter और Value Filter के बारे में नहीं पता तो वीडियो पार्ट नंबर 71 और 72 दोनों जरूर से देखिएगा। यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं Lable Filter में दोस्तों, यहाँ पे हम फिल्टर यूज करेंगे कंटेंट्स, और यहाँ पे हम सिर्फ वही प्रोडक्ट डिस्प्ले करना चाहते हैं जिसके नाम के अंदर डबल डी एक साथ कहीं पर भी आता हो। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं डी डी, ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सभी वो प्रोडक्ट जिसके नाम के अंदर कहीं पर भी डी डी शब्द आ रहा है। फिर से हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम देखेंगे तो Lable Filter के आगे ये सिलेक्शन आ गया, मतलब कि यहाँ पे हमने Lable Filter अप्लाई किया हुआ है। और दोस्तों अब हम इस पे ही दूसरा फिल्टर अप्लाई करना चाहते हैं जिसमें टोटल क्वांटिटी है वो 10 से कम हो। तो फिर से हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों हमें यहाँ पे Lable Filter तो अप्लाई करके रखना ही है, साथ में Value Filter भी हमें इसमें लगाना है। तो हम यहाँ पे वैल्यू फिल्टर्स पे जाएंगे, लेस देन पे क्लिक करेंगे। अब हम यहाँ पे लिख लेंगे 10, ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों वो सभी प्रोडक्ट डिस्प्ले हो रही है जिसकी वैल्यू 10 से कम है। लेकिन यहाँ पे हम देखेंगे तो वो भी प्रोडक्ट यहाँ पे आ गई जिसके नाम के अंदर डीडी शब्द नहीं है। तो यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों, Lable Filter हट गया और Value Filter यहाँ पे अप्लाई हो गया। लेकिन हम यहाँ पे दोनों फिल्टर अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे करना है दोस्तों, इसके लिए आपको Pivot Table पे राइट क्लिक करना है, Pivot Table ऑप्शंस में जाना है, यहाँ पे टोटल एंड फिल्टर का टैब है उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए दोस्तों ऑप्शन है अलाउड Multiple Filter पर फील्ड, तो इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है, ओके बटन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों हम फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए दोस्तों Value Filter पहले से ही लगाया हुआ है। अब हम Lable Filter पे जाएंगे, कंटेंट्स पे क्लिक करेंगे, अब हम यहाँ पे लिखेंगे डीडी, ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों सिर्फ वही प्रोडक्ट डिस्प्ले हो रही है जिसके नाम के अंदर डीडी शब्द आ रहा है और उसकी जो टोटल सेल्स क्वांटिटी है वो 10 से कम है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पे दोनों फिल्टर पे टिक मार्क आ रहा है, मतलब कि ये दोनों फिल्टर अप्लाई किए हुए हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप कोई भी Pivot Table पे Multiple Filter अप्लाई कर सकते हो। अब दोस्तों ये फिल्टर को हम क्लियर कर देते हैं। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, क्लियर फिल्टर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी फिल्टर हमने दिया हुआ होगा वो क्लियर हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे हम देखेंगे तो क्वार्टर वन, क्वार्टर टू, क्वार्टर थ्री इस तरह से ये अलग अलग कॉलम आ रही है। तो अब हमें सिर्फ वही प्रोडक्ट डिस्प्ले करनी है जिसकी वैल्यू क्वार्टर वन में जीरो हो। तो यहाँ पे ऐसा कोई भी फिल्टर का ऑप्शन नहीं है जो क्वार्टर वन की वैल्यू को फिल्टर कर दे। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, ये सभी कॉलम में फिल्टर का ऑप्शन लाना पड़ेगा। तो वो कैसे लाना है, इसके लिए दोस्तों आपको ये जो कॉलम की लाइन है उसके आखिरी सेल में चले जाना है, यहाँ पे डेटा टैब पे क्लिक करना है और यहाँ पे ऑप्शन है फिल्टर का, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सभी कॉलम के ऊपर फिल्टर का बटन आ गया। अब हम यहाँ पे क्वार्टर वन के फिल्टर बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे नंबर फिल्टर पे जाएंगे, इक्वल्स पे क्लिक करेंगे और हम यहाँ पे लिख लेंगे जीरो और ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्वार्टर वन में जिसकी वैल्यू जीरो है सिर्फ वही प्रोडक्ट डिस्प्ले हो रही है। फिर से दोस्तों हम यहाँ पे जाएंगे, इसको हम क्लियर कर देंगे। तो दोस्तों ये फिल्टर हमने किस तरह से लगाया, हमने क्या किया, ये जो कॉलम के हेडिंग है उसके आखिरी सेल में चले गए, फिर डेटा टैब में जाके ये ऑप्शन हमने अप्लाई किया। दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना है, जब भी हम ये ऑप्शन अप्लाई करते हैं तब ये जो रो लेवल का फिल्टर है उसका ऑप्शन बदल जाएंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों फिल्टर बाय कलर आ रहा है, टेक्स्ट फिल्टर आ रहा है, जो Lable Filter और Value Filter Pivot Table के लिए आ रहा था वो यहाँ पे निकल गया। तो आपको ये बात का ध्यान रखना है। अगर हमें ये फिल्टर नहीं चाहिए तो हम फिर से यहाँ पे सिलेक्शन रखेंगे, फिल्टर बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सभी में से फिल्टर का बटन निकल गया। अब हम फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे तो पुराने जो ऑप्शन थे Lable Filter और Value Filter वो फिर से आ गए। दोस्तों यहाँ पे फिल्टर बटन लाने की शॉर्टकट की भी है, इसके लिए आपको यहाँ पे सिलेक्शन रखना है और कीबोर्ड में से कंट्रोल शिफ्ट और एल बटन को प्रेस करना है, जिससे यहाँ पे फिल्टर बटन आ जाएगा। अगर आपको ये फिल्टर बटन हटाना है तो फिर से आपको कंट्रोल शिफ्ट और एल की प्रेस करनी है, जिससे यहाँ से फिल्टर हट जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप Multiple Filter भी लगा सकते हो और मल्टीपल कॉलम पे भी फिल्टर लगा सकते हो। तो इसकी दोस्तों आप प्रैक्टिस जरूर से कर लीजिएगा। प्रैक्टिस करने के लिए ये सैंपल कंटेंट वाली एक्सेल फाइल और कौन सी एक्सरसाइज करनी है उसकी पीडीएफ फाइल दोनों डाउनलोड करने की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो वहां से आप डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर लीजिए। और प्रैक्टिस करते समय आपको कोई कंफ्यूजन है, कोई क्वेश्चन है तो हमें कमेंट करके बताइए, जिसका हम आपको जरूर से सॉल्यूशन देंगे। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हमारे पास इस तरह का पेरेंट और चाइल्ड मतलब कि सब आइटम वाला कोई Pivot Table हो और उसकी सब आइटम को हमें फिल्टर करना हो तो किस तरह से करना है वो हम नेक्स्ट वीडियो में सीखने वाले हैं, तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.